हेलो स्टूडेंट, मैं हूं नकुल सिंह जादौन, स्वागत करता हूं आप सभी का rpsc adda के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। गाइस, पिछले 12 सालों से मैं इकोनॉमिक्स एंड टैक्सेशन में आप लोगों को सेवाएं दे रहा हूं और कई सालों से इकोनॉमिक्स में जितने भी इंपॉर्टेंट कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं, जहां पे इकोनॉमिक्स की पोस्ट आती है, टैक्सेशन की पोस्ट आती है, उसके लिए मैं आपको प्रिपरेशन करवाता हूं। और अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार के वीडियोस आपको मिलते रहें, कॉमर्स की जितनी भी वैकेंसीज होती है उन सभी के बारे में आपको अपडेशन मिलता रहे, तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि ये सारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन अनाउंसमेंट आपके पास आते रहें। और अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो का पीडीएफ आपको मिल जाए, या आप चाहते हैं कि डेली बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मिलें जिन पे आप कॉमर्स के जो क्वेश्चंस होते हैं उनकी प्रैक्टिस आप कर सकें, तो गाइज रेगुलर बेसिस पे हमारे टेलीग्राम चैनल पे हम लोग एमसीक्यूज करवाते हैं, आपको पीडीएफ भेजते हैं फ्री में, ताकि आप अब घर बैठे अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। ओके, तो गाइज इन दोनों चीजों को मत भूलना, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक टेलीग्राम का दे रखा है। और अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं Haryana pgt economics की, तो गाइज rpsc adda ने Haryana pgt economics का कोर्स लॉन्च कर दिया है। ये कोर्स आप सभी के लिए बड़ा यूजफुल होने वाला है। पूरे सिलेबस में पूरे सिलेबस में जो micro economics, macro economics, Indian economy, ये जितना भी पार्ट है, मैंने खुद ने बहुत बेसिक से आपको ये सारा पार्ट कवर करवा दिया है गाइज। तो ये कोर्स मुझे लगता है आपकी तैयारी में एक मील का पत्थर साबित होने वाला है। फीस कितनी है कोर्स की? कोर्स की फीस ओनली 2499 है और 2499 में मिलने क्या वाला है, पूरा की पूरा रिकॉर्डेड कोर्स आपको मिलने वाला है। नोट्स आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाले हैं। जैसे ही क्लास एंड होगी तो उसके बाद जो पैनल नोट्स होते हैं वो भी आपको मिलेंगे, कलरफुल ई बुक नोट्स भी आपको मिलेंगे। कोर्स तो रिकॉर्डेड रहेगा, लेकिन उसमें आपको बीच बीच में जितने भी डाउट्स आते हैं तो हर 7 दिन में 10 दिन में मैं आपके साथ में लाइव रहूंगा, जहां पे आप अपने जितने भी डाउट्स हैं उन डाउट्स को भी मुझसे पूछ सकते हो, ताकि कहीं भी कोई प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं आए। और आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस भी मैंने डाल दिए हैं, ताकि और अच्छे से आप इस एग्जाम में सिक्योर कर पाओ, एक सिलेक्शन लेकर आ सको। ओके, तो गाइज ये कोर्स आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी की अभी नीचे डिस्क्रिप्शन में जो हम लिंक दे रखा है आपको एप्लीकेशन का, वहां पे जाइए, स्टोर पे जाइए और इस कोर्स को परचेस कीजिए। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज की क्लास को। ये है रेवेन्यू का पार्ट नंबर 2, जहां पे हम लोग डिस्कशन करेंगे कि जो मार्केट है उस मार्केट में हर एक मार्केट का अलग-अलग रेवेन्यू कर्व होता है। तो किस मार्केट का रेवेन्यू कर्व कैसा होता है इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इससे पहले जो वीडियो मैंने बनाया था आप सभी लोगों के लिए, वहां मैंने ये बताया था आप लोगों की सबसे पहले तो रेवेन्यू का मतलब क्या होता है। तो किसी भी यूनिट को सेल करने से जो अमाउंट रिसीव होता है that is called revenue. Revenue के कितने कॉन्सेप्ट होते हैं? तो तीन कॉन्सेप्ट होते हैं। किसी भी गुड्स की सारी यूनिट सेल करने से जो अमाउंट रिसीव हुआ that is called total revenue, है ना। हर एक यूनिट को एवरेज कितने में सेल किया that is called average revenue. और एक एडिशनल यूनिट को सेल करने से कितना एडिशनल रेवेन्यू रिसीव हुआ that is called marginal revenue. ये तीन कॉन्सेप्ट तो हम लोग देख चुके थे। इनके बेसिस पे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कैसे आते हैं, इनके फॉर्मूले क्या है, इन सब के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया था और यही सारी चीज़ें आपको नोट्स में दे भी रखी है। क्या है एक्सप्लेनेशन, टोटल रेवेन्यू क्या होता है, डेफिनेशन है, एग्जाम्पल है, यहां से आप देख सकते हैं। एवरेज रेवेन्यू क्या है, फॉर्मूला क्या है, एग्जाम्पल क्या है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही ये नोट्स आप सभी के लिए अवेलेबल करवा दिए हैं। अब हम बात कर रहे हैं revenue under perfect competition. Perfect competition में रेवेन्यू कर्व क्या रहेगा, क्या उसका रिलेशन रहने वाला है, अब हम उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, परफेक्ट कंपटीशन का रेवेन्यू कर्व को समझने से पहले आप ये समझिए कि परफेक्ट कंपटीशन का एग्जाम्पल क्या होता है। परफेक्ट कंपटीशन वो कंपटीशन है, पूर्ण प्रतियोगिता वो प्रतियोगिता होती है जहां पे नंबर ऑफ सेलर इनफाइनाइट होते हैं, जहां विक्रेताओं की संख्या अनंत होती है, मतलब सेल करने वाले एक दो दस बीस नहीं होते, लाखों में होते हैं। अगर मैं आप लोगों से पूछूं, बताओ कितने लोग ऐसे हैं जो वीट का प्रोडक्शन करते हैं, गेहूं उगाते हैं, शायद आप गिन नहीं पाओगे। मैं आपसे पूछूं कि बताओ आपके आसपास कितने लोग ऐसे हैं जो टोमेटो बेचते हैं, टमाटर बेचते हैं, तो शायद आप लोग नहीं गिन पाओगे, क्योंकि वो जो लोग हैं वो असंख्य है, इनफाइनाइट है। अब जब ऐसे इनफाइनाइट नंबर ऑफ सेलर होते हैं तो उस सिचुएशन में क्या होता है, उस सिचुएशन में जो सेलर है वो प्राइस को इन्फ्लुएंस, प्रभावित नहीं कर सकता। मार्केट में सेम प्राइस चलती है, तो जब मार्केट में सेम प्राइस पे गुड्स क्वांटिटी सेल होती है तो रेवेन्यू कर्व कैसा बनेगा उसके बारे में हम बात करेंगे। अंडर परफेक्ट कंपटीशन, पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत the firm has to accept the price, the firm has to accept, तो फर्म को उस मूल्य को स्वीकार करना पड़ेगा जो मार्केट में चल रही है। तो ध्यान रखना, यहां पे आपको ध्यान रखना है कि फर्म को बाजार मूल्य को ही स्वीकार करना होगा।
फर्म को बाजार मूल्य को ही स्वीकार करना होगा। यही परफेक्ट कंपटीशन में सबसे खास बात होती है, स्वीकार करना होगा। मतलब एक इंडिविजुअल फर्म अगर चाहे भी कि वो प्राइस को चेंज कर दे तो वो प्राइस को चेंज नहीं कर पाती, क्योंकि टमाटर की प्राइस, गेहूं की प्राइस, इन सब की प्राइस मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करती है। तो जब प्राइस डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करती है तो प्राइस को कैसे यहां पे फिक्स किया जाता है ये मैं आप लोगों को बता रहा हूं। आप यहां से देखने की, समझने की कोशिश करना, कॉन्सेप्ट आपको डेफिनेटली समझ में आने वाला है। तो गाइज हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि परफेक्ट कंपटीशन में कैसा रेवेन्यू कर्व होने वाला है। उससे पहले एक डायग्राम हम सबसे पहले बनाते हैं। तो ये एक डायग्राम हमने बनाया है यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं। ये हमने वाई एक्सिस लिया है, ये हमने एक्स एक्सिस लिया है, ठीक है। यहाँ पे हमने ली है, यहाँ पे हमने ली है क्या, यहाँ हमने ली है क्या, यूनिट्स, ओके। यहाँ हम लोग ले रहे हैं क्या, यहाँ हम लोग ले रहे हैं टोटल रेवेन्यू, या यहाँ पे हम लोग ले रहे हैं मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई। देखिए आप सब जानते हैं कि मार्केट में डिमांड का कर्व कैसा होता है। डिमांड का कर्व मार्केट में होता है कुछ इस तरह का, डिमांड का कर्व मार्केट में कुछ इस तरह का होता है, और सप्लाई का जो कर्व होता है वो ये होता है। डिमांड का कर्व हमेशा नेगेटिव स्लोप होता है, ऋणात्मक कर्व वक्र होता है, और सप्लाई का जो कर्व होता है वो एक पॉजिटिव स्लोप होता है। जहां डिमांड और सप्लाई ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट करते हैं। कहां कर रहे हैं इंटरसेक्ट? तो यहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। जहां ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट करते हैं, ये जो प्राइस है इसी प्राइस पे मार्केट में टोमेटो सेल होगा, और कितनी क्वांटिटी सेल होगी ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो यहां पे मैं आपको बता रहा हूं किस प्राइस पे टोमेटो सेल होगा और कितनी क्वांटिटी सेल होगी ये बता दिया है। ये डिमांड कर्व है, इसको D1 D1 नाम देते हैं। ये सप्लाई कर्व है, इसको S1 S1 नाम देते हैं। अब ये जो प्राइस है ना, इसी प्राइस को चुपचाप एक्सेप्ट करना पड़ता है किसको? इसी प्राइस को चुपचाप एक्सेप्ट करना पड़ता है फर्म को। तो मार्केट में मार्केट में प्राइस को डिटरमाइन किसने किया, प्राइस को फिक्स किसने किया? तो प्राइस को जो फिक्स किया है वो मार्केट ने किया है। प्राइस को जो फिक्स किया है वो किसने किया है? तो प्राइस को जो फिक्स किया है वो मार्केट ने किया है। डिमांड एंड सप्लाई ने मिलके प्राइस को फिक्स किया है, ओके। तो मार्केट ने प्राइस को फिक्स किया है, ओके, या आप कह सकते हो इंडस्ट्री ने, टोमेटो इंडस्ट्री ने प्राइस को फिक्स किया है। ओके, इसलिए इसलिए इंडस्ट्री को प्राइस मेकर कहा जाता है परफेक्ट कंपटीशन में, क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस को बनाने वाली एक सिंगल फर्म नहीं होती, इंडस्ट्री होती है। इंडस्ट्री का मतलब ग्रुप ऑफ फर्म, फर्म का समूह। अब ये जो प्राइस है ना, इसी प्राइस को चुपचाप एक्सेप्ट करेगी कौन? इसी प्राइस को चुपचाप एक्सेप्ट करेगी कौन? फर्म। ओके, तो जो प्राइस यहां से दिया है इसी प्राइस को अब यहां पे कंटिन्यू किया जाएगा और यही प्राइस आगे जाके फर्म की भी प्राइस हो जाएगी। यहां हम जो बात कर रहे थे वो फर्म की कर रहे थे, तो फर्म की जो गुड्स की प्राइस है वो भी सेम हो जाएगी। जो प्राइस होता है वही एआर होता है, ये भी हम सबको पता है। तो इन जनरल मैंने बिना कुछ बताए परफेक्ट कंपटीशन में आपको ये बता दिया है कि परफेक्ट कंपटीशन में कभी भी प्राइस का डिटर्मिनेशन फर्म नहीं करती है, इंडस्ट्री करती है। इंडस्ट्री किस बेस पे करती है? डिमांड एंड सप्लाई के बेस पे करती है। डिमांड सप्लाई के बेस पे जो प्राइस आई है उसी प्राइस को चुपचाप फर्म एक्सेप्ट करेगी। तो ये जो फर्म होती है, फर्म को प्राइस चुपचाप प्राइस को टेक कर लेगी, उसके पास में कोई ऑप्शन दूसरा नहीं होता। अब आइए मैं यहां पे एक शेड्यूल बना के आपको परफेक्ट कंपटीशन के बारे में सब कुछ एक बार समझाने की कोशिश करता हूं। तो यहां पे हम लोगों ने एक टेबल ड्रॉ करी है। उस टेबल में क्या हो रहा है, उस टेबल में हम लोग यहाँ पे यहाँ पे तो ले लेंगे क्या, यहाँ पे हम प्राइस ले लेंगे, यहाँ क्वांटिटी ले लेंगे, यहाँ हम टोटल रेवेन्यू ले लेंगे, यहाँ पे हम एवरेज रेवेन्यू ले लेंगे और यहाँ हम मार्जिनल रेवेन्यू ले लेंगे। ओके, तो ऐसी एक टेबल हम लोग यहाँ पे प्रिपेयर कर रहे हैं। इस टेबल में हम लोग क्या ले रहे हैं, इस टेबल में हम लोगों ने यहाँ लिया है प्राइस, यहाँ क्वांटिटी, यहाँ पे टोटल रेवेन्यू, यहाँ पे एवरेज रेवेन्यू, यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू। ओके, अब परफेक्ट कंपटीशन में होता क्या है, चाहे लो एक या दो किलो या तीन किलो या चार किलो या पांच किलो, टमाटर जो है वो दस रुपए किलो ही मार्केट में बिक रहे हैं। दस रुपए किलो, दस रुपए किलो, दस रुपए किलो। समझ रहे हो आप बात को? तो यहां पे जो प्राइस है वो कांस्टेंट है और प्राइस वही है जो कि इंडस्ट्री ने डिसाइड किया है, फर्म तो डिसाइड कर ही नहीं सकती। तो प्राइस हर एक केस में सेम है, क्वांटिटी चेंज हो रही है। टीआर कैसे निकालते हैं, तो टीआर निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है प्राइस इनटू क्वांटिटी। तो प्राइस को मैं क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ टेन आएगा, ये ट्वेंटी है, ये थर्टी है, यहाँ फोर्टी आएगा और यहाँ आएगा फिफ्टी। तो टीआर हमारा लगातार इंक्रीज हो रहा है, टीआर हमारा लगातार इंक्रीज हो रहा है। तो जब इसका मैं डायग्राम बनाऊंगा तो डायग्राम हमारा कैसा बनेगा, अगर मैं टीआर का डायग्राम बनाऊंगा तो टीआर का डायग्राम हमारा कुछ इस तरीके से बनने वाला है। ये डायग्राम जो है वो हमारा किसका है, टीआर का है। अगर मैं यहाँ पे प्राइस को 10 रखूं, क्वांटिटी को 0 कर दूंगा तो ये 0 से स्टार्ट होगा। तो आप देख सकते हैं इस मार्केट में ये अगेन वाई एक्सिस है, ये ओरिजिन है हमारा, ये टोटल रेवेन्यू हमारा आ जाएगा। तो टोटल रेवेन्यू का जो कर्व है आपको वो यहाँ पे एक पॉजिटिव कर्व नजर आ रहा है, वो यहाँ पे एक धनात्मक वक्र दिख रहा है। ओके, तो कैसा कर्व होता है ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। ये कौन से मार्केट की बात कर रहे हैं हम, ये हम बात कर रहे हैं परफेक्ट कंपटीशन की। तो परफेक्ट कंपटीशन में शेड्यूल में टोटल रेवेन्यू का आ, फिगर क्या होगा, वो उसका डायग्राम कैसा होगा बता दिया है। अब बात करते हैं एआर। एआर कैसे निकलता है, तो एआर निकलता है टोटल रेवेन्यू अपॉन क्वांटिटी से। तो आइए यहाँ पे हम लोग फाइंड आउट करते हैं इसको। तो टोटल रेवेन्यू आपके सामने है, क्वांटिटी सामने है, टेन अपॉन वन करेंगे तो टेन आएगा, ट्वेंटी अपॉन टू करेंगे तो टेन आएगा, thirty upon three again ten, forty upon four again ten, fifty upon five again ten. MR कैसे निकलता है, चेंज इन टीआर। तो फर्स्ट वाले में तो टेन का टेन ही आएगा, चेंज कितना हुआ twenty minus ten, ten, again change कितना हुआ टेन, अगेन चेंज कितना हुआ टेन, अगेन चेंज कितना हुआ टेन। इसका मतलब ये हुआ कि जो परफेक्ट कंपटीशन में जो प्राइस है, जो प्राइस है वही एआर है, वही एमआर है, क्योंकि प्राइस कांस्टेंट रहता है। तो इस सिचुएशन में जब मैं यहाँ पे डायग्राम बनाऊंगा तो डायग्राम मेरा कैसा बनेगा, डायग्राम मेरा कुछ ऐसा बनने वाला है। डायग्राम मेरा ऐसा बनेगा, ये वाई एक्सिस है, ये ओरिजिन है, ओके, ये हमारा एक्स है, यहाँ पे यही हमारा प्राइस है, यही हमारा एआर है, यही हमारा एमआर है। और ये जो कर्व आपको दिख रहा है इस कर्व को हम हॉरिजॉन्टल कर्व कहते हैं। क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल कर्व कहते हैं। ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। और इस सिचुएशन में हमारा इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैसा रहता है, तो देखिए प्राइस तो चेंज हो रही है, प्राइस तो हमारी कांस्टेंट है, प्राइस हमारी कांस्टेंट है, लेकिन क्वांटिटी चेंज हो रही है। तो यहाँ पे हमारी जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है ये इन्फिनिटी आती है, अनंत आती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो परफेक्ट कंपटीशन के रेवेन्यू कर्व से कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो मुझे लगता है यहां से आपको शायद क्लियर हो चुका है कि कैसे यहां पे कैलकुलेशन होती है और कैसे यहां पे प्रोसेस होता है।
ओके डन, यहां तक सब कुछ क्लियर हो चुका होगा अच्छी तरीके से। यही सारी बातें मैंने आपको नोट्स में भी लिख दी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो प्राइस है वही ए आर है, वही एम आर है, यही इसके बीच में रिलेशन होता है। जो बातें मैंने कही है वो डेफिनेटली क्लियर हो चुकी होगी आपको। और अगर आप यहाँ पे एक रिलेशन इंक्रीज करोगे, एक रिलेशन बनाओगे, तो रिलेशन क्या बन सकता है, ये रिलेशन हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे कि टी आर में और एम आर में क्या रिलेशन हो सकता है। ओके, तो वो रिलेशन कैसा होगा, क्या होगा, उसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर हो चुका है। कुछ क्वेश्चंस भी मैंने आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको यहाँ पे दिए हैं ताकि आप लोग थोड़ी से और अच्छे से प्रैक्टिस कर पाओ और आप ये देख पाओ कि एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरह से आते हैं। जैसे देखिए, पहला ही क्वेश्चन आपको दिख रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है, assume when the price is 20, price 20 है, डिमांड 9 है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए अपने लिख लो, आप लिख लो यहाँ पे प्राइस 20 है, डिमांड यहाँ पे, प्राइस यहाँ पे 20 है, क्वांटिटी यहाँ पे 9 है। क्वेश्चन बोल रहा है कि प्राइस जो है वो 19 हो गई, प्राइस कम हो गई और प्राइस कम होने से जो क्वांटिटी है हमारी वो 10 पहुंच गई है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है based on this information what is the marginal revenue. आपको यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू बतानी है एक एडिशनल यूनिट की, एक एडिशनल यूनिट की मार्जिनल रेवेन्यू बतानी है। मार्जिनल रेवेन्यू तभी निकलेगी जब सबसे पहले टोटल रेवेन्यू निकलेगा। तो हम सबसे पहले यहाँ पे टोटल रेवेन्यू फाइंड आउट करेंगे। कैसे फाइंड आउट करेंगे, 20 इंटू नाइन करेंगे तो 180 आएगा, 19 इंटू 10 करेंगे तो 190 आएगा। एमआर निकालने के लिए फॉर्मूला होता है change in TR upon change in unit, और यूनिट में जो चेंज है वो 1 का ही है, तो यहाँ पे जो एमआर हमारा निकलेगा वो 10 हमारा आ जाएगा और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो 10 बिल्कुल सही है। तो होप सो गाइज, कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं आप लोगों के प्रैक्टिकली, ये आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा। एक और क्वेश्चन आपके सामने है, assume that when price is 20, price 20 है, डिमांड 15 है, प्राइस 18 हो गई, डिमांड 16 हो गई, आपको बताना है इस क्वेश्चन में एमआर कितना होगा। बहुत इजी क्वेश्चन है। अगेन यहाँ पे, यहाँ लिया प्राइस, यहाँ लिया क्वांटिटी, ये प्राइस 20 है, क्वांटिटी हमारी 15 है, प्राइस हमारी 18 हो गई है और क्वांटिटी हमारी 16 हो गई है। तो सबसे पहले हम टोटल रेवेन्यू निकालेंगे। टोटल रेवेन्यू निकालेंगे तो यहाँ पे हमारी टोटल रेवेन्यू कितनी आएगी, यहाँ हमारी जो टोटल रेवेन्यू है वो 300 आने वाली है। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट में, तो नेक्स्ट में आपको दे रखा है प्राइस दे रखा है, क्वांटिटी दे रखा है, कितना दे रखा है 18 इंटू सिक्सटीन करेंगे तो 288 आएगा। यहाँ 288 आ गया। अगर यहाँ पे आप मार्जिनल रेवेन्यू निकालोगे तो कैसे निकलेगा, change in T R, T R में जो चेंज हुआ है वो 12 हुआ है और 12 हुआ है तो आंसर सी डेफिनेटली करेक्ट होगा। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम आप लोगों को आने वाली है। ओके, ये वाला क्वेश्चन इक्विलिब्रियम का है, हम लोग बाद में करेंगे। और एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो मार्जिनल रेवेन्यू की डेफिनेशन से क्वेश्चन आ गया। क्या है question? Marginal revenue is equal to, marginal revenue किसके इक्वल होता है? तो हम सब जानते हैं मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब ही क्या होता है, additional revenue from sale of additional unit of a commodity. एक अतिरिक्त इकाई बेचने से जो अतिरिक्त आगम हमें मिलता है उसी को मार्जिनल रेवेन्यू कहा जाता है। तो पहला क्वेश्चन बोल रहा है the change in price divided by change in output, change in quantity. हम सबको पता है फॉर्मूला क्या होता है। फॉर्मूला होता है हमारा change in total revenue upon change in quantity, ये फॉर्मूला होता है हमारा। तो उसके अकॉर्डिंग आप देख लो, change in quantity divided by change in price, change in P and Q due to, P and Q का मतलब क्या होता है T R, due to change in one unit change in output मतलब क्वांटिटी। तो क्वेश्चन का आंसर सी बिल्कुल सही है। सीमांत आगम किसके बराबर होता है? तो उत्पादन में एक यूनिट परिवर्तन के कारण P और Q में जो परिवर्तन आया है, मतलब TR में जो परिवर्तन आया है, क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा फिरा के आएगा, बट आपको घबराना नहीं है। अगर बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हैं तो कहीं कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन वही है, वही है जो मैं आपको अभी जस्ट पढ़ा रहा था। क्वेश्चन है what is the shape of the demand curve faced by a firm under perfect competition. Perfect competition में जो शेप होता है वो कैसा होता है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। What is the shape of demand curve faced by a firm under perfect competition. तो गाइज यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन में शेप कैसा होता है, अभी जस्ट मैंने आपको बताया था, शेप कुछ ऐसा होता है। यही हमारा प्राइस है, यही ए आर है, यही एम आर है। ये प्राइस इनको इंडस्ट्री ने दी है और इसको हम हॉरिजॉन्टल कहते हैं, इसे हम क्षैतिज कहते हैं। यहीं पे क्वेश्चन थोड़ा सा बदल के आपसे पूछा जा सकता है। क्वेश्चन क्या आएगा? क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि बताइए परफेक्ट कंपटीशन में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, मांग की लोच क्या होगी? तो आंसर होगा इनफाइनाइट, जिसे अनंत कहते हैं, क्योंकि जो डायग्राम है वो हमारा ऐसा है। अगर यही डायग्राम हमारा ऐसा होता तो उस सिचुएशन में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमारा जीरो होता। ओके, ये सब आप डिमांड में पढ़ के आ चुके हो। आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन है फर्म के प्रॉफिट के लिए पहली शर्त क्या है, तो ये भी इक्विलिब्रियम वाला पॉइंट है। आगे आ जाओ, ये भी अगेन क्वेश्चन वहीं से पूछा जा रहा है। आपको बताना है इनमें से क्या एक प्राइस टेकर का लक्षण नहीं है।
इनमें से कौन सा प्राइस टेकर का लक्षण नहीं है? मतलब प्राइस टेकर, जैसे ही प्राइस टेकर आया हमारे माइंड में एक बात चलनी चाहिए, प्राइस टेकर और मेकर, ये कॉन्सेप्ट परफेक्ट कंपटीशन में होता है। और परफेक्ट कंपटीशन से क्वेश्चन आया है कि बताओ इनमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स परफेक्ट कंपटीशन का नहीं है। नहीं है तो क्या होगा? T R equal to price into quantity, हाँ ये तो सही है। ए आर ही प्राइस होता है, हाँ ये सही है। नेगेटिव स्लोप, नेगेटिव स्लोप का मतलब होता है क्या स्लोप ए आर और एम आर, क्या ए आर और एम आर ऐसे होते हैं क्या? नहीं, ये तो मोनोपोली और मोनोपोलिस्टिक का फीचर हो गया, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ये गलत हो जाएगा। ऋणात्मक रूप से ढलुआ मांग वक्र, ये गलत हो जाएगा मामला, तो क्वेश्चन का आंसर सी बिल्कुल सही होगा। तो होप सो गाइज ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आए होंगे और किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जा सकते हैं ये आप सभी को 100% क्लियर हो चुका होगा। इसी के साथ में revenue curve under perfect competition का जो कॉन्सेप्ट है वो तो आपको क्लियर हो चुका होगा। अब हमको ये समझना है कि कहाँ पे, यहाँ पे इक्विलिब्रियम कहाँ पे रिसीव होता है, ये इक्विलिब्रियम वाला पॉइंट जो है वो हमको समझना है। अब देखिए जब बात इक्विलिब्रियम की आती है तो इक्विलिब्रियम वाले पॉइंट को मैं आपको समझाता हूं कहां पे क्या सिचुएशन हो रही है। ये तो मैं आपको बता चुका हूं कि क्या प्राइस है, क्या एआर है, क्या एमआर है, ये तो हम लोग क्लियर कर चुके हैं। अब जो बात आ रही है यहां पे वो आ रही है हमारी किसकी, इक्विलिब्रियम की। अब जो बात हमारी यहाँ पे हो रही है वो इक्विलिब्रियम की हो रही है। इक्विलिब्रियम का मतलब होता है संतुलन की हो रही है। परफेक्ट कंपटीशन में इक्विलिब्रियम कहाँ पे आता है, तो एक बात हमेशा ध्यान रखना, इक्विलिब्रियम की दो कंडीशन होती है। कभी भी अगर हम लोगों को इक्विलिब्रियम निकालना है तो इक्विलिब्रियम की दो कंडीशन होती है। ये कंडीशन जो बता रहा हूं वो हर एक मार्केट में कॉमन कंडीशंस हैं। सर कंडीशन क्या है, तो कंडीशन है पहली, इक्विलिब्रियम वहां होगा जहां पे मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के इक्वल होगा। मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के इक्वल होगा, मतलब जितना खर्चा हमारा हो रहा है अगर उतनी ही रेवेन्यू हो रही है तो मान के चलना इक्विलिब्रियम आ चुका है। इक्विलिब्रियम का मतलब वो पॉइंट जो कि मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन का पॉइंट है, जहां पे सेलर बायर दोनों खुश हैं। ओके, और दूसरा यहां पे क्या आएगा, दूसरा यहां आएगा MC cuts MR, MC cuts MR, वो भी कहां से, वो भी कहां से, फ्रॉम बिलो। मतलब एमसी एमआर को कहां से काटेगी, एमसी एमआर को नीचे से काटेगी। तो जहां एमसी एमआर को नीचे से काटेगी उसी को हम लोग बेसिकली इक्विलिब्रियम कहते हैं। तो ये है हमारा डायग्राम।
ये है हमारा डायग्राम। अब सर यहाँ पे कैसे हम लोग इक्विलिब्रियम फाइंड आउट करेंगे? यहाँ इक्विलिब्रियम फाइंड आउट करने के लिए हमको पता है कि हमारे पास में ए आर है, परफेक्ट कंपटीशन में यही हमारा क्या होता है, एम आर होता है। अगर आप लोगों ने कॉस्ट चैप्टर पढ़ा है तो कॉस्ट चैप्टर में मार्जिनल कॉस्ट का जो शेप होता है वो यू शेप होता है। तो मार्जिनल कॉस्ट कैसी होती है? मार्जिनल कॉस्ट का जो शेप होता है वो कुछ ऐसा होता है, इसको मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं। ओके, अब हमारे पास में दो पॉइंट हैं, एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बताओ इनमें से कौन सा पॉइंट इक्विलिब्रियम का पॉइंट है, कौन सा बिंदु संतुलन का बिंदु है। तो यहां क्या होगा, हमको जैसे ही इक्विलिब्रियम ढूंढना है हमको पता होना चाहिए कंडीशंस क्या है। कंडीशन दो है, जहां एमसी एमआर के इक्वल होता है, तो एमसी एमआर के इक्वल तो ए पे भी हो रहा है, बी पे भी हो रहा है। लेकिन जो सेकंड कंडीशन है वो ये है कि एमसी एमआर को नीचे से काटेगा। यहां एमसी एमआर को काट तो रहा है लेकिन ऊपर से काट रहा है, यहां नीचे से काट रहा है। तो ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है ना, इसी पॉइंट को हम क्या कहते हैं, इसी पॉइंट को हम इक्विलिब्रियम कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इक्विलिब्रियम कहते हैं। और इसी के साथ, इसी के साथ परफेक्ट कंपटीशन का रेवेन्यू वाला पार्ट और इक्विलिब्रियम वाला पार्ट डेफिनेटली 100% खत्म होता है। अब इसके बाद में हमको क्या पढ़ना है, इसके बाद हमको पढ़ना है कि परफेक्ट कंपटीशन की कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, कौन-कौन सी विशेषताएं होती है परफेक्ट कंपटीशन की, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, लेकिन वो डिस्कशन होगा नेक्स्ट क्लास में। फिलहाल के लिए लेता हूं आप सभी से अलविदा। अगर आप इस प्रकार के नोट्स को पाना चाहते हैं या रेगुलर बेसिस पे अपडेट लेना चाहते हैं, ऐसे वीडियोज आप और पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। PDF को पाने के लिए आप हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उस पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जहां पर रेगुलर बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको मिल जाती है और उसी के साथ में हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाता है। Okay, thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद। अगर ये क्लास आप सभी को पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा कि एक ऐसा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि rpsc adda है, जो कि इंडिया में कॉमर्स की जो कॉम्पिटिटिव क्लास होती है उसके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है। अगर ये क्लास आपको पसंद आती है तो okay, thank you so much, bye bye.